हैदराबाद में हुई हैवानियत के 10 दिन में पुलिस ने आरोपियों को सजा दे दी है। डॉक्टर दिशा के साथ बलात्कार और जलाकर मार डालने वाली घटना ने पूरे देश को झकझोर कर रख दिया था। शुक्रवार अल सुबह हैदराबाद पुलिस ने हैवानियत करने वाले चारों आरोपियों को एनकाउंटर में मार गिराया है। आरोपियों की मौत पर डॉक्टर के पिता ने खुशी जाहिर करते हुए कहा कि मेरी बेटी को न्याय मिल गया है। जानकारी के अनुसार पुलिस चारों आरोपियों को सीन रिक्रिएट कराने के लिए मौके पर लेकर गई थी, जहां से कोहरे का फायदा उठाकर उन्होंने भागने की कोशिश की। इस दौरान दोनों ओर से फायरिंग की गई। हैदराबाद पुलिस के इस कदम से कुछ लोग एनकाउंटर पर खुशी जता रहे हैं तो वहीं कुछ लोग आरोपियों के एनकाउंटर पर सवाल खड़े कर रहे हैं। एक यूजर ने लिखा, मुझे इन आरोपियों के साथ बिल्कुल भी सहानुभूति नहीं है, लेकिन ये न्याय करने का कोई तरीका नहीं है। तेलंगाना पुलिस ये शर्मनाक है। एक यूजर ने लिखा, मुझे भले ही ट्रोल किया जाएगा, लेकिन न्याय का ये सही तरीका नहीं। हमने पुलिस को आरोपियों पर गोली चलाने के लिए नहीं, बल्कि ऐसे समाज की मांग की थी जिसमें महिलाएं सुरक्षित रह सकें। इस एनकाउंटर से कुछ लोगों को खुशी मिलेगी, लेकिन इससे समस्या खत्म नहीं होने वाली है। वहीं एक यूजर ने लिखा कि अब कोई तारीख पर तारीख नहीं होगी, ये सबके लिए खुशखबरी है। इस यूजर ने एनकाउंटर करने वाले पुलिस अफसर को पूरे देश का हीरो बताया। वहीं तहसीन पूनावाला ने लिखा, संसद के भीतर कुछ सांसद रेप आरोपियों की पब्लिक लिंचिंग की मांग करते हैं और बाहर पुलिस एनकाउंटर कर देती है। व्यवस्था दुरुस्त करने की बजाय पुलिस एनकाउंटर कर रही है। व्यवस्था पूरी तरह से खत्म हो चुकी है और हम कानून विहीन देश की तरफ आगे बढ़ रहे हैं।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.